हेलो नमस्ते कैसे आप सभी मुझे आसा है कि आप सभी स्वाष्थ होंगे लेकिन अभी भी कोरोना के डर से सभी लोग डरे हुए है मैं अभी एक वीडियो देख रहा था उसमें एक सर्दी जुखाम बुखार खांची होना भी आज कल बहुत बड़ा गुना हो गया है लोगो मुझे पहले कभी सर्दी जुखाम बुखार या खांची की कोई प्रॉब्लम नहीं हुई कि जिसके वज़े से लोग डरे हुए कभी डरे या अभी उनको डराया जा रहा है उसको एक जो मैं अभी एक वीडियो देख रहा था मैं अभी आपको पूरा वीडियो बताऊंगा उसमें किवल सर्दी जुखाम बुखार गले में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो रही थी जिसके वज़े से डॉक्टरों ने उनको भर्ती कर लिया और भर्ती करने के बाद उनकी कोरोना की टेस्ट किया गया उस कोरोना के टेस्ट में जब तक उसकी टेस्ट नहीं आई होस्पिडल का वह उस ब्यक्ति को इतना डराया गया कि आपको केवल कोरोना है कोरोना से संक्रिमित आप हो चुके हो यह बताइए किसी और कारण से क्या बुखार सर्दी जुखाम बुखार खासी की प्रॉब्लम हो सकती और उनको जब टेस्ट आया तो निगेटिव आया उ और जो लोग डरे हुई हैं जिनको कोरोना है भी नहीं हो सकता है यदि वो डरे हुए हैं तो कोरोना के डर से ही वो मर जाएं तो इस तरह से किसी के साथ वेह वाल Moment ना करें और मैं सभी से अनुरोद करता हूं कि आपकी चाहे सहर के लोग हो यह कॉलोनी के लोग हो डॉक्तर सो किसी तरह का इस्टाफ हो आप किसी के साथ ऐसा वहवार ना करें जिससे की वह कोरोना से तो ना मरें लेकिन उसके डर से जरूर मजाए प्लीज आप यह वीडियो और मुझे कमेंट्स में जरूर बताएं दोस्तों नमस्कार मेरा नाम अनु अगरवाल है शिकोहबाद निवासी हूं मैं अभी आज ही हॉस्पिटल से चुट्टी कराकर मैं घर बापस आया हूं कोविट 19 के विसे में करोना के विसे में मैं आपको कुछ बताना चाहता हूं सबसे पहले मैं आपको देखाना चाहता हूं CMO कार्याले की वो रसीद जो कि मेरा करोना टेस्ट हुआ था उसके बाद नगेटिव आई थी मैं आपको बताना चाहता हूं कि कोरोना जैसी बीमारी जो आजकल इस भारत वर्स में फैल रही है उसमें जब लोगों को संक्रमण उसका दिखाई पड़ता है उसके बाद सामाजिक व्यभार जो इनके पती किया जाता है उससे लगबग आदमी का मनोवल इतना तूट जाता है इतनी परिशानी उसको भोगनी पड़ती है कि उसको खुद लगता है कि मैं करोना से गर्शित हो गया और मरने से पहले उसकी मौत आ जाती है मुझे लगता है कि करोना से मौत का आंकड़ा भारत वर्स में बहुत कम है और जितना कम वो आंकड़ा है उससे भी कम करोना से मरने का आंकड़ा है क्योंकि लोग दहसस से और जो समाज जो पतिकरिया दे रहा है डॉक्टर जैसा व्यवार कर रहे हैं उसकी वज़े से लोग सहेम के डर के कुरोना से पहले मर जाते हैं मैं आपको बता रहा हूँ कि अभी कुछ दिन पहले मुझे कुछ कुरोना के संक्रमलत मेरे सरीर में दिखाई दिये फीवर आने की वज़े से शिकावबाद मैं मैंने डॉक्टरों से संपर किया उस दोरान शिकावबाद के डॉक्टर साहब सरी संजीब जी माधुर जो की सामाजिक डस्टी से बहुत अच्छे डॉक्टर है हर मरीज का बहुत प्यार से ध्यान रखते हैं सब को जिसके पास विवस्ता है उसको विवस्ता के इसाब से और जिसके पास वबस्ता नहीं है उसके एसाब से अपने मरीज को देखते हैं तो इसी करम में जब मुझे करोना हुआ तो मैं उनके पास गया और मैंने बताया कि मुझे मैं ऐसे संक्रमना आ रहे हैं कि मुझे लगता है कि मुझे करोना है उन्होंने मेरा लोकल में जो भी हो स सजेश किया कि संक्रमन आपका बढ़ता जा रहा है संक्रमन में मैं आपको बता दू मुझे फीवर था बहुत तेज और उसके बाद जब मुझे टीटमेंट चालू किया उन्होंने तो मेरा सीना जो है जकडने लगा सांस लेने में मुझे तकलीफ आने लगी और उसी होस्पिटल में अमरजैंसी में मुझे को रखा गया और सबसे पहले मुझे एडविशन देने के जस्ट बाद उन्होंने मेरी कोराना की जांच कराई जिस डॉक्टर ने मुझे अटेंड किया अमरजैंसी में उसने मुझे बताया कि आप में कोरोना के संक्रमण है उस समय तक ज़्यादा तबियत मेरी घराब नहीं थी तो मैंने उस चीज को समझा मैंने का चलो संगर्स करते हैं जो भी है मुझे एडविशन देलाई है उन्होंने मुझे एडविट करा दिया आर भी क डाक साब जो मुझे देख रहे थे उस पांजली में उन्होंने मेरा पूरा चेक अप करने के बाद मुझे बताया कि संक्रमण आप में है कोई प्रावलम नहीं है हम उसका इलाज करते हैं आप जब तक अपना चेक अप कराई है और मेरा इलाज चालू कर दिया गया दिन प् पांच कदम दूरी से मुझको देखा और उसको देखने के बाद उन्होंने कहा कि मुझ को लिए जीब बाहर निका लिए और उन्होंने बताया कि आपके गले में कोई दिक्कत नहीं है मैंने उनको बोला डाक साब जब दिक्कत नहीं है तो फिर मुझे तगलीफ क्यों हो रही है उन्होंने का वाइरस है वाइरस का मतलब आप समझेगे कि आपको करोना वाइरस है जब उन्होंने भी मुझे बताया कि करोना वाइरस है तो उस समय मेरी हालत बहुत जादा टूट सामाजिक डिस्टी से बहुत सारे कॉल मुझे आने लगे और लोग पूछने लगे कैसी तबियत है आपकी कैसे हैं आप किसी ने डारक लिए पूछा कि करोना पोजिटिव आया क्या किसी ने पूछा कि तबियत कैसी है मेरा मनोगल तूटने लगा जब मेरा मनोगल तूटने तो मैं डरने लगा करोना से जब मैं करोना से डरा बहुत जादा डरने लगा डॉक्टर इतनी दूर से देख रहे थे हलाकि दर्मियान जो वहां बाड बॉय थे या जो मुझे टीटमेंट दे रहे थे उन्होंने मेरे साथ अच्छा विवार किया लेकिन डॉक्टरों का चार दिन का विवार जो मैंने देखा डॉक्टर मुझे दूर से बात कर रहे थे दूर से ही मुझे देख रहे थे हर बात पर कह रहे थे कि आपको वाइरस की प्राबलम है मेरा मनुवल टूट गया जब टूट गया तो मेरी इस्तिति यह आ गई कि मैं अपने परिवार के विशे में सोचने लगा और सोचने लगा कि मुझे करोना पोजिटिव की रिपोर्ट आने के बाद मेरे परिवार को कहा सिफ्ट किया जाएगा कहा रखा जाएगा इस दोरान कई दोस्तों ने मेरा मनोबल बहुत बढ़ाया कहा चंता मात्परो मेरा भाई मेरे साथ उस्पांजली ऑस्पिटल में मौजूद था जब मैं उसकी तरफ देखता था तो मुझे लगता था कियार मुझे करोना है और मेरी वज़े से मेरे भाई को करोना हो जाएगा मेरे घर प कि मरने से अच्छा है कि एक वार में मौत आ जाए मुझे तो वह जादा बहतर होगा फिर भी मैंने खुद को समाला लगबग रात को समय राहोगा साड़े दसका मुझे लगा कि अब मुझे इस दुनिया में रहने का कोई हक नहीं है क्योंकि मेरी वज़े से मेरी फैमली बह लगबग उसके 10 मिनट बाद उससे पहले का किरम और बताना मैं आपको सेर करना चाहूँ है मैं बैट पर लेटा हुआ था मुझे सांसे तेज तेज आ रही थी मुझे लग रहा था कि मेरी सांस रुखने वाली है क्रोणा संक्रमन मेरे गले में COVID-19 बैट चुका है और वो लेकिन उन्हीं 10 मिनट बाद नर्स आती है और कहती है कि आपका कुरोणा का टेस्ट जो हुआ था वो नगेटिव आ गया है जब ये नगेटिव की रिपोर्ट उन्होंने मुझे दिखाई उसके जस्ट पांच मिनट बाद मुझे ये लगा कि मैं स्वस्त हूँ मैं ठीक हूँ मेरे चहरे की रौनक लॉट आई और मुझे उन डॉक्टरों पर बहुत गुस्ता आया जन्होंने मुझे बार-बार बोला कि आपको कुरोणा है आगरा पुस्पांजली इतने बड़े हॉस्पिटल के एंटी डॉक्टर मुझे चार कदम दूरी से देखके गए जिनके नेटवर्क में मैं चार दिन वहाँ एडमिट रहा उन्होंने मुझे दूर से ही देखा कभी मेरे सरीर से भी हाथ नहीं लगाया क्या आपको लगता है कि किरोणा से किसी की मौत होती होगी साइध मुझे लगता है मैं दिल का बहुत पक्का इंसान हूँ इस बज़े से इस किरोणा की जंग जीत कर मैं अपने घर बापस आया वहाँ से मैंने चुट्टी कराई मैं बापस आया क्या आपको लगता है कि दिल का कोई और कमजोर कोई होता पराणी तो वो उस समय तक जीवित रह पाता इसलिए मैं सरिफ आपको इतना बताना चाहता हूँ कि किरोणा से मरने से पहले ये सामाजिक लोग आपको मार रहे हैं अगर किसी को कोई भी ऐसा किरोणा संक्रमन है तो सबसे पहले वो अपने दिल को मजबूत करे कि किरोणा से किसी की मौत नहीं हो रही है सामाजिक पतिक्रियां बिल्कुल बंद गर दे उस समय पर लोगों के नेटवर्क में रहना बंद गर दे अगर किसी को कोई बिमारी होती है इन सब बातों से सिर्फ मेरा इतना कहना है कि जो लोग इस करोणा संक्रमन फैलने के समय पर जो बीमार हो रहे हैं और वेवजा बेपरैसानी के सिर्फ अपने तनाव में अपने प्रयाण त्याग रहे हैं वो मेरे इस वीडियो से कुछ समझें इतना दवाव ना बनाएं कि उनकी मौत हो जाए संगर्स करें मुझे तो कुरोना नहीं निकला मैं पोजोटिव नहीं निकला लेकिन पोजोटिव निकलने से पहले डॉक्टर और समाज ने मुझे मार कर रख दिया होसला रखिए दोस्तो कुरोना से मौत संभव नहीं है संगर्स कीजिए नमस्कार दोस्तो